इस भी जो बड़ी खबर है वही हम आपको बता रहे है PM के लिए दौरे पर चीनी विदेश मंत्राले का ये बयान है उन्होंने ये कहा है कि भारत और चीन एक दूसरे के संपर्क में है सैन्य और कुटनितिक स्तर पर बाचीत जारी है तनाव घटाने पर बाचीत चल रही है हालाद बिगारने वाले कदम न उठाए जाए जनरल पिसाद इस पर मैं आपसे कमेंट चाहती हूँ और ऐसे वक्ष पर जब अखिलेश जी कहते कि चीन का नाम क्यों नहीं लेते तो एक सेना अधिकारी के रूप में पूल सेना अधिकारी के रूप में आप क्या कहेंगे इस पर लेकिए हमारे प्रधान मंतरी और हम कोई नहीं चाहता कि युद हो लेकिन युद की तैयारी करना बहुत जरूरी है क्योंकि चाइना के उपर हम भरोसा नहीं कर सकते ये बात केवल फौजी नहीं बलकि प्रधान मंत्री भी समझ रहे हैं बातचीत हो जाए बातचीत से हल निकला है तो बहुत अच्छा है अब आज प्रधान मंत्री के पास सारी जानकारी है कि डिप्लोमैसी किस तरफ जा रही है बातचीत किस तरफ जा रही है और मिलिटरी प्रिपरेशन किस तरफ है अब वो जो आज CCS की बैटब करेंगे शाम को या आज करें कल करें डेली करें तो उससे वो एक ऐसा decision ले पाएंगे जो की काम्याम होगा चाहे political decision लें चाहे diplomatic decision लें चाहे और economic issues पर discuss करें और चाहे military commander से कह दें कि अब अपना जो plan है उसको unfold कीजिए उसको चालू कर दीजिए उन्हें आज यखीन हो गया कि मेरे जितने elements हैं वो सब तयार हैं और उनको भरो होगी तो उसको उन्हें जरूर आज कह दिया होगा कि आप इसको करिएगा जब मैं आपसे कहूंगा चोटी सी बात आपको मैं याद दिला दू जब इन्होंने surgical strike किया था आज से देर दो साल पहले बारस सेना ने तो उस समय प्रदान मंत्री ने एक एक उसकी detail समझी थी जो कमांडर उसको कर रहे तो उसको कर रहे तो उससे पहले बातचीत की थी आपको याद होगा वो दिली में पूरी ब्रीफिंग हुई थी और मैंने सुना है कि पूरी रात प्रदान मंत्री उस दिन सो ही नहीं थे जब तक ये पूरा सर्जिकल स्ट्राइक समाप नहीं हुआ थ तो प्रदान मंत्री आज वो प्रदान मंत्री हैं जो केवल पूलिटिकल लीडर हों बलकि वो पूरी बात को समझ के एक डिसीजन ले रहे हैं और वो आज जो मिलिटरी हालत है उसको पूरी से अब किसी हमारे मिलिटरी कमांडर ने कहा होगा जी मैं अटैक कर सकता हूँ तो बात को उन्होंने ग्यान ले लिया है आज गई इसी मारे हैं बाकी सब चीज़ें तो बड़ी अच्छी हैं उन्होंने होसलावजाई किया और हमारे जवानों को देखना भी जरूरी है कि प्रधान मंत्रियां आए हैं उन्होंने बात चीत कि हम से तो हमें अब देश के लिए किसी शंका के लड़ाई करनी है तो यह जो आज की जो उनकी विजट हुई है यह बड़ी सर्प्राइज विज़िट हुई है लेकिन मैं आपसे एक बात यह कह दू अजना जी कि मुझे इसमें कदाई सर्प्राइज नहीं हुआ मुझे कहीं नहीं लग रहा था कि अब एक द करेंगे बिफोर एक इस अनी फाइनल डिसिजन